हेलो स्टुडेंट्स आप सभी को नमस्कार बच्चों 11 बिजनिस स्टुडी इसमें मैं आप लोगों को बता रहा हूं क्वेश्चन बेंक विमर्स पोर्टल पर जो क्वेश्चन बेंक है उसके अबजेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में करा रहा हूं अभी तक मैंने आपको चार यूनिट करा चुका हूं आज यूनिट फाइब जिसका नाम है व्योसाई की उभरती पद्धति यहां इसके अबजेक्टिव टाइप आपको बताने वाला हूं इसके साथ ही आप लोगों को पता ही चल गया होगा कि आप लोगों की जो परिक्षा है आपको पेपर कॉपी दी जाएगे और आप घर से हल करके उसको जमा करेंगे मतलब घर से परिक्षा होगी ठीक है चलिए इसके अबजेक्टिव देखते हैं सही वी कल्प है इसमें दिया गया है कि e-commerce है e-commerce है उसके चार अंसर है effective commerce, economics commerce, engineering commerce या electronic commerce आज के समय में commerce के students के लिए इसका meaning जानना कोई इतना कठेन काम नहीं है आप सभी को मालूम होगा कि e-commerce का मतलब क्या होता है electronic commerce ठीक है e-commerce का मतलब होता है electronic commerce फिर है second e-commerce में भुक्तान होता है e-commerce में भुक्तान होता है यदि हम electronic commerce e-commerce से business करते हैं कोई वस्तु खरीदते हैं तो उसमें हम भुक्तान कैसे करेंगे electronic माध्यम से ही भुक्तान करेंगे है ना नगत भुक्तान भी नहीं होगा चेक द्वारा भी नहीं होगा किसके द्वारा होगा electronic माध्यम कुन सा है debit एवं credit card से debit एवं credit card से आज के समय में हम सब यही काम कर रहे है debit credit card से ही payment करते है तीसरा है B2B B2B का मतलब होता है आज कल business करने के अलग अलग तरीके है B2B, C2B, B2C, C2B इस प्रकार से अलग अलग तरीके है इसमें B2B का मतलब होता है B means business bukan business to business weosai से weosai का जो business होता है तो यहाँ पर B2B क्या है weosai से weosai इसका अंसर क्या आएगा बी टू बी का मतलब होता है व्योसाय से व्योसाय अगला है e-commerce का जन्म हुआ जो electronic commerce है यह कब से शुरुवात हुआ है तो electronic commerce की शुरुवात कब से हुई है यह आपको हो सकता है नहीं मालू हो तो 1990 से इसकी शुरुवात हुई है next question है e-commerce से व्योसाय का छेत्र हो गया बैए e-commerce का जो छेत्र है e-commerce का जो फिल्ड है वो तो बहुत फैला हुआ है वो हम खोदी भी यदि online purchasing करते हैं selling करते हैं इसका मतलब कि जो e-commerce है वो कोई इस्थानिया नहीं है वो प्रांते भी नहीं है वो रास्टिय भी नहीं है वो किस प्रकार से हो वो अंतर रास्टिय व्यापार है तो e-commerce किस प्रकार का व्योसाय हो गया उसका चो छेत्र कैसा हो गया विस्व व्यापी हो गया कैसा हो गया विस्व व्यापी ठीक है तो यह पाच अंसर हो गए electronic commerce credit and debit card से वियोसाय से वियोसाय 1990 और 20 वियापी चलिए आगे बढ़ते हम रिक्तिस्थान पर चलते हैं ऐंलाइन वियोसाय में जब दोनों पक्ष क्रेता और विक्रेता दोनों पक्ष क्रेता दोनों तो online व्यासाय में जब दोनों पक्ष क्रेता और विक्रेता इसका मतलब खालिस्तान होता हूँगे तो ही वो e2e कहलाता है फिर e-commerce में कागजी कार्य विजनिस करते हैं तो वहाँ पर कागज की तो जरूती नहीं पड़ेगी मतलब कम से कम या उसको हम क्या बोलेंगे नियूनतम नियूनतम रहता है फिर b2b व्यापार b2b अभी मैंने बताय था business to business व्योसाय से व्योसाय तो b2b व्यापार व्योसाय का व्योसाय का व्यापार से व्योसाय का व्योसाय से ठीके व्योसाय का व्योसाय से business to business ठीके यहां एगा नियूनतम यहां एगा ऑनलाइन पहले में online e-commerce में कागिजी कारे नियुन्तम होता है B2B व्यापार व्याऊऊचाए का व्याऊचाए से व्यापार है e-commerce खालिस्तान का अंग है जो e-commerce है वह खालिस्तान का अंग है e-commerce किसका अंग है बताइगे कि एकॉमर्स खालिस्तान का अंग है और एक और आएक हमारा कि एकॉमर्स खालिस्तान का अंग है जिसका अंसर क्या आना चाहिए एकॉमर्स किसका अंग है एकॉमर्स खालिस्तान का अंग है उसी का अंग है e-commerce और c2c c2c मतलब c means customer to customer ग्रहक से ग्रहक तो c2c ग्रहक से ग्रहक का व्यापार है ग्रहक से ग्रहक का व्यापार है ठीक है तो online व्योसाय में जब दोनों पक्ष online हो तो वह e2e होता है e-commerce में कागजी कार्य नियूनितम रहता है b2b व्यापार व्योसाय का व्योसाय से व्यापार है e-commerce e-्योसाय का अंग है और c2c ग्रहक से ग्रहक का व्यापार होता है ठीक है ये यूनित हमारी complete हो गई इसके आगे अगली यूनित के objective देखते हैं देखिए 5 के बास सीधी 7 यूनित आ गई मतलब जो 6 यूनित है वो आपकी हट चुकी है यूनित 7 कमपनी का निर्मान इससे related देखते हैं एक वाक्य में उत्तर दिये गए हैं कमपनी का निर्मान करने वाले व्यक्ति क्या कहलाते हैं एक कमपनी आपने व्यापार एक संगठन के अलग लग स्वरूप पड़े होंगे एका की व्यापार साजेदारी है ना कमपनी तो कमपनी का जो निर्मान करने वाले जो लोग होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं कमपनी का निर्मान करने वाले लोगों को प्रवर्तक कहा जाता है क्या कहा जाता है प्रवर्तक ठीक है प्रवर्तक कमपनी का निर्मान करने वाले लोगों को क्या कहा जाता है प्रवर्तक कहा जाता है company के अंतरिक नियम रखने वाले प्रपत्र को क्या कहते हैं जब company का निर्मान होता है तो register रफिस में जब registration के लिए जाते हैं तो ये प्रबर्तक एक file में अलग-अलग कुछ form भरके ले जाते हैं तो company की जो अंतरिक नियम से संबंदित एक form होता है अलग-अलग उसकी form होते ये होता है ठीके है इसको सही तरीके से लिखना से ले ना Company का नियम रखने वाले प्रपत्र को कहा जाता है अपार्सद अंतर नियम व्यापर आरंब करने के लिए company को एक निमतम रासी की आवसकता होती है वे व्यापार को आरंब करना है तो व्यापार आरंब करने के लिए कमपनी को एक कम से कम नियूनतम रासी क्या हो सकता होती है और वो क्या कहलाती है उसे कहा जाता है कमपनी की भासा में नियूनतम अभिदान क्या होता है कि सबसे पहले कंपणी का समामेलन होता है समामेलन का प्रमान पत्र मिलने के बाद में एक नेजी कंपणी तो अपना व्यापार प्रारंब कर देती है लेकिन एक सारवजनी कंपणी को प्रविवरन जारी करना पड़ता है तो प्रविवरण जब कमपनी जारी करती है तो उसे अपना व्यापार आरंब करने के लिए प्रविवरण जारी करने के बाद नियूनतम अभिधान मिलना चाहिए उसने जितने सेयर निर्गमन किये गए हैं, उसमें कम से कम उसको नियुनतम अविधान मिलेगा, तबी उसका व्यापर अरंब हो सकता है, तो व्यापर अरंब करने के लिए एक सारोजनी कमपनी को नियुनतम अविधान मिलना चाहिए, कमपनी के नाम का अनुमोधन कौन करता ह हर एक स्टेट में एक पंजियक और पंजियन ओफिसर होता है जहां पर कमपनी का रजिस्ट्रेशन करने के लिए हम फाइल सब्मिट करते हैं तो हम company का नाम भी उसमें लिप करके भेशते हैं तो ऐसा कोई भी व्यक्ति किसी दूसरी company का नाम रखले, ऐसा नहीं होता है नाम अलग होना चाहिए, यूनिक होना चाहिए तो registrar या फिर उसकों क्या बलते हैं, पंजियक ये उसका अनुमोधन करता है कमपनी के प्रथम निर्देशक कोन होते हैं, प्रथम निर्देशक का मतलब ये होता है कि जो company के निर्मान की प्रकरिया करने वाले जो लोग होते हैं, वो क्या कहलाते हैं, प्रवर्तक और वो प्रवर्तक ही उसके प्रथम निर्देशक कहलाते हैं ठीक है जो प्रवर्तक होते हैं वो प्रवर्तक ही उसके निर्देशक कहलाते हैं ठीक है तो पहले का हो गया प्रवर्तक कमपनी का निर्मान करने वाले व्यक्ति क्या कहलाते हैं प्रवर्तक अंतरिक नियम पार्शद अंतर नियम व्यापर आरंब करने के लिए कमपनी को एक न निम्तम अभिदान, कमपनी के नाम का अनुबधन कौन करता है, रजिस्टर या पंजियक, कमपनी के प्रथम निर्देशक कौन होते हैं, वो भी प्रवर्तक होते हैं, ठीक है, तो यह दो यूनिट कम्प्लीट हो गई है, अब इसके आगी की जो यूनिट है, वो आज साम में म आप लोगों को करवाँगा, कम्प्लीट, ओके, थेंक यू, बाए,